जय माता दी दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। नवरात्रि के चौथे दिन मां कुष्मांडा जी की पूजा और आराधना की जाती है। पुरातन मान्यताओं के अनुसार मां कुष्मांडा जी ने ही इस संसार की रचना की थी, इसलिए इन्हें आदि शक्ति भी कहा जाता है। इनका वाहन सिंह है। माँ को लाल रंग का गुड़हल या गुलाब का फूल बहुत पसंद है। माँ की पूजा हरे रंग के वस्त्र पहनकर करनी चाहिए। मां कुष्मांडा जी को मालपुए का भोग लगाना चाहिए। उसके बाद उस प्रसाद को मंदिर में, कन्याओं में या गरीबों में बांट देना चाहिए और खुद भी ग्रहण करना चाहिए। ऐसा करने से बुद्धि का विकास होता है और निर्णय लेने की शक्ति बढ़ती है। इनकी पूजा करने से श्रद्धालुओं को यश, बल, आयु, धन धान्य और अच्छा स्वास्थ्य मिलता है। मां कुष्मांडा जी को खुश करने के लिए मंत्रों का जाप करना चाहिए। मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु माँ सृष्टि रूपेण संस्थिता नम तस्यै नम तस्यै नम तस्यै नमो नमः। इस दिन पूजा में बैठने से पहले हरे रंग के आसन का प्रयोग करें। सबसे पहले कलश की पूजा करके फिर मां कुष्मांडा जी को नमन करें। देवी को लाल वस्त्र, लाल पुष्प, लाल चूड़ी अर्पित करें। अगर आपके घर में लंबे समय से कोई बीमार है तो उसके अच्छे स्वास्थ्य के लिए माँ से प्रार्थना करें। देवी को पूरे मन से फूल, धूप, फल, गंध और भोग चढ़ाएं। पूजा के बाद अपने बड़ों को प्रणाम करके प्रसाद वितरण करें। देवी का ये स्वरूप अन्नपूर्णा माँ का भी है। माँ सभी के भंडारे भरती है। माँ की पूजा से हर विघ्न दूर होता है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ अगली जानकारी के साथ। बोलो माता रानी की जय।